तो फ्रेंड्स आपका फिर से स्वाव काता है हमारे स्यूटिप चैनल में हमारे जो एस आर बी में एल्डीसी और इस्टैनो की जो वेकैंसियां हो रही थी भरतियां 2017 में वेकैंसी जो यलडीसी की थी वो पोस्पेंड कर दी गई थी किसी करणोबसंग उस motos का रीजन था कि उसमें 2016 में जो यलडिसी की वेकैंसियां होई थी उसकी भरति पठाईपूरी नहीं की गई थी तो उसके लिए 2017 की जो वेकेंसी थे उसे पॉस्ट पेंट किया गया था उसका नोटिस आया था अब जो कि है LDC और स्टेनो की वेकेंसी फिर से फिल हो रही है तो इनकी डेट आने की तारीख और नोटिस आपके जारी कर दिया गया है जैसे यहां पर देख सकते हैं आपको पोस्ट पेंट का नोटिस होगा यहां पर नोटिस डिगार्डिंग टैन टिप आंसर की ऑफ इस्टेनोग्राफर सुरू कर दिया गया था उसी समय और इसके एक्जाम और इसकी टेस्ट अब है इसकल टेस्ट का एडमिड काइड डाउल्वोड होने लगे है मैं वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा इसके लिंक आप वहाँस लाकर असर डाउलोड करशकते हैं अफिहां पर देखिईग करता है यहां सही 실क्ल करेंगे इस्टैनो के लिएन इस्ट यह लिंक आपको प्रवाइट करा रखा है जहां से आपना स्किल टेस्ट करेंगे स्टैनो के लिए यह जो हिंदी और इंग्लिस से जिसने भी चूस किया होगा वह हिंदी और इंग्लिस इस्टैनो की आप पर जाकर अपना एड्मिट कार्ड डाउनलोड कर सकता है उसके बाद यह बीटी हुआ था उन्तिस दसस्ट इससाटरा को एंटीस दस दसटरा को इसी दिन ऐल डीजी का भी होने वाला था लेकिन ऐल डीजी का पोस्ट्मिन कर दिया गया सिर्फ इस्टैनों का कराया गया क्योंकि लडीजी 2016 में जो वैकेंसिया रुकी होई थी उनका पहले करा द जाएगा मतलब इस मन्त से आपके नेक्स दो तारीक तक करा लिए जाएंगे एड्मिशन सर्टिफिकेट यानि कि आपका एड्मिट कार्ड स्लॉट जो होगा वो इस पर दे दिया गया है आप एपसाइट पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं इस बेड़ांस इंफोरमिशन टो आल इलिजवल कंडिए तो एनवल दैम तो मेक दिया ट्रैवल प्लान वैल इन एडवांस एस पर दा आभ एपस्ट्ट्ट्यो तो अब मैं उन सभी को वैस्ट अफ्ला काऊंगा वो रिक जल्दी से प्रेपरेशन में सुरू हो जाएं उनके सुरू होने वाले हैं और जो एल डी सी की डेटा है जैसे ही यह हमारे स्टैनो के कम्प्लीट कराए जाएंगे एल डी सी की एक्जाम भी होने लगेंगे यहां पर देखिए एक नोटिस जो था आपको दिखाना था जो एल डी सी के 2016 में एक्जाम हुए थे 2017 चल ला यहां पर सबसे उपर हमारा नोटिस आता है सब रीफ्रेस्ट करेंगे हम इसे तब देखेंगे आप यह देखिए प्रवीजनल लिस्ट दे रखिए इस्टुडेंट्स की जो पास हो गए हैं एल डी सी के एक्जाम में लेकिन जो जुन्होंने 2016 में दिया था उनका यह है ठीक है जुन्होंने 2017 में फिल के थे उनकी को इटेंशन नहीं है अभी उनका एक्जाम ही नहीं हुआ है यहां पर इसी क्लिक करेंगे तो आपके पास यह नोटिस हा जाता है नोटिस के अंडरा आपको बता दिया जाता है जैसे ही जो कौलिफाइड हुए हैं 2016 में भरा था यह इन्फरमिशन अटेच करके लाना है अब यह जो लिस्ट तयार की है इन्होंने यहां पर देखिए प अब यहां पर यहां पर यह समझने वाली वात है जो कंडिट्स एडिसी के एक्जाम में आए हैं जिसका नाम क्या भो सब भी जाएंगे यह प्रवीजनल है प्रवीजनल का मतलब है इस मैंसे हो सकता है कुछ के कुछ इस्टुडेंट के नाम अभी कट किया जा सकते हैं और ह सकता है कि सारे सारे स्टुडेंट्स बुलाए जाएं वह आपके डिपेंड करेगा आपकी वैकेंसी पर क्योंकि उस समझ वैकेंसी थी उसके हिसाब से 2017 में जो एडिसी के एक्जाम फॉर्म बरे थे उन्हें भी देखना है इन्हें तो इसलिए जितने भी स्टुडेंट्स ह करके जाएं यह मत समझें कि ऐसे नहीं होगा कि उनका सारा ही आजाया गा और आपका नहीं आयागा अप अच्छे से तैयारी करके जाएं सब का हुआ यहां पर देखी जिसके आगे यह लिखा हुआ है क्वालिफाइड इन मोर दैन वन इंसिटूट यहां पर देखिए क्या है या नहीं है और दे बैंक कैटिगरी है अगर तो कैसा है तो यहां पर दिखिए इस कंडिडेट के आगे लिखा हुआ है क्वालिफाइड इन मोर दैन वन इंसिटूट तो यहां पर यहां पर यहां समझ लिजिए क्योंकि इस बंदे ने जो है 2016 में चल रहा है 2016 में दो इस बंदे कर पास हो जाता है तो जो है उससे एक इंसिटूट के लावा दो या तीन कॉलोजिस में मतलब जिसको भी प्रफरेंस उसकी चूज रहेगी उसमें किसी एक में भीजा जा सकता है यहीं इसका मीन से कॉलिफाइड इन मोर दैन वन इंसिटूट तो किसी एक और उसमें नहीं लikहा है वो टेंशन लाले उनको भी डारेक्ट और चिया जा सकता है पहले इसका कि इसके इसके अपनृदर के लिए अरुदर के लिए ठिया रहे हैं अब यहाई आपके सारे ने सेंड़िए इसके और चुका और आपको आपको जॉप्स आपको मिल for all us and अगर कोई भी problem हो तो हमसे पूछ सकते हैं और कोई भी information निकलते है इसके regarding LDC 2017 2016 या आपका recommend verification के according तो हम आपके लिए सबसे पहले लाएंगे thank you guys मिलते हैं next video में तब तक के लिए हमारा चनल सब्सक्राइब कर लिजिए